Good evening my dears viewers of the channel MindYour Science. आप सभी का मेरे चैनल पर हार्दिक स्वागत। सबसे पहले नववर्ष की हार्दिक हार्दिक बधाई सभी चैनल दर्शकों को जो नए जुड़े हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं उन्हें बहुत बहुत नमन, और जो अब चैनल देखते हैं उनको भी बहुत बहुत नए वर्ष की बहुत बहुत बधाई। नए साल की ये एक पहली फेस टू फेस वीडियो है, इसलिए मैं आप सभी को चैनल के माध्यम से हैप्पी न्यू ईयर कहना चाहता हूँ। आप सभी का 2021 वर्ष बहुत ही मंगलमय हो और मैं कामना करता हूँ कि आप स्वस्थ रहें और अपने जीवन के जो लक्ष्य आपने सोचे हैं, निर्धारित किए हैं, वो आप पूरे कर पाएँ। हमारे प्यारे बच्चों के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, जो बच्चे हमारे जेई और JEE MAINS एडवांस के एग्ज़ाम्स के फॉर्म भरना चाहते हैं। उनकी जो नोटिफिकेशन है 16 दिसंबर को आ चुकी थी और जैसे कि पहली वीडियो ये मैं आप पहली बार शेयर कर रहा हूँ आपके साथ इस 2021 वर्ष के लिए जो हमारे इंजीनियरिंग के छात्र हैं, जो हमारे छात्राएं हैं, जो एग्ज़ाम देना चाहते हैं, उनको एक बड़ी अच्छी खबर है कि आपको 4 अटेम्प्ट्स दिए जाएंगे। तो पूरी विस्तृत जानकारी इसमें दी जाएगी वीडियो को। ये चैनल को सब्सक्राइब करें जिन्होंने तब अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकॉन को दबाएं और चैनल के साथ जुड़े और बाकी साथियों से भी शेयर करें। आपको इसमें काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिल पाएंगी। आपकी पढ़ाई के साथ एडमिशन का सफ़र जो है वो इस चैनल पूरा कराता है और आप मेरे चैनल्स के वीडियोस देखकर ही अनुमान लगा सकते हैं कि एडमिशन्स के रिगार्डिंग जो चैनल है अच्छी, अच्छा ग्रोथ मुझे मिला है। विद इन पाँच छः महीने के अंदर अंदर मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है और जब रिस्पांस कोई चीज़ मिलती है तो नेचुरल सी बात है और अच्छा काम करने का मन करता है। और मैं भी आप लोगों के साथ अच्छे दिलो करम से जुड़ा हूँ और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाता हूँ। तो मेरे प्यारे बच्चों जो वीडियो देखते हैं वो आगे अपने साथियों के साथ ज़रूर शेयर करें जिससे कि उनको भी ये लाभ हो सके। तो मैं सीधा लिए चलता हूँ कि इस बार आप जानते हैं 4 बार JEE MAINS के पेपर होने हैं और जो बेस्ट ऑफ 4 में से आपका जो स्कोर होगा वही आपके लिए मान्य होगा आपकी एडमिशन प्रोसेस के लिए। और साथ में जेई एडवांस का तो पता ही है आपको। तो पहला जो चरण है सेशन 1, that is फरवरी 2021, 23, 24, 25, 26 फरवरी में ये पेपर होने वाले हैं। दूसरा चरण सेकंड सेशन मार्च में होने वाला है, 15, 16, 17, 18।
डेट्स वगैरह आप नोट कर लें, आप साइट पे भी हैं, जो बच्चे नहीं साइट को चेक कर पाते वो प्लीज़ नोट कर लें, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं लास्ट में भी कुछ और इन्फॉर्मेशंस भी बताऊंगा अपने चैनल के माध्यम से जो बाकी चैनल्स नहीं बताता है। ये तो मतलब आपके साथ पूरे दिलो करम से मैं जुड़ना चाहता हूँ। थर्ड सेशन है अप्रैल के महीने में मास के अंदर सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, और जो चौथा लास्ट सेशन है फोर्थ, that is चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस मई को पेपर होने वाले हैं। अब इसमें आप जानते ही हैं कि एक बी ई बी टेक के लिए होता है पेपर वन, और उसके बाद आर्किटेक्ट का पेपर टू ए होता है और B planning paper two B होता है। तो इसमें क्या रहता है, मैथमेटिक्स पहले वाले चरण में मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री रहती है और आर्किटेक्ट में मैथमेटिक्स, एप्टीट्यूड टेस्ट और ड्राइंग टेस्ट होता है। बी प्लानिंग के अंदर mathematics, aptitude, planning and questions part three होता है। ये अलग-अलग सारा पार्ट है, ध्यान से इसको गो थ्रू होना है। जैसे जैसे आपकी रिक्वायरमेंट होएगी वो आपके साथ साथ बताता रहूँगा मैं आपके साथ। एक महत्वपूर्ण बात जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ और इम्पॉर्टेंट जो डेट्स हैं हमारी साइट से मैंने ये वीडियो मतलब ये पेपर डाउनलोड किए हैं, आप देख पा रहे होंगे हमारे साइट से लिए हैं मैंने और इसी से ही मैं आपके साथ ये साझा कर रहा हूँ। आप भी जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है एन टी ए, इसकी साइट से ही ये सारी जानकारी आप ले सकते हैं। मैं एक जो जानकारी आपके साथ शेयर करने जा रहा था, फिर उसके बाद मैं डेट्स के बारे में बताऊंगा कि कितनी फ़ीस है, क्या लास्ट डेट है, इसके बारे में मैं आपको विस्तृत में जानकारी दूंगा। प्यारे बच्चों, जो भी बच्चा नॉन मेडिकल में पढ़ रहा है या पढ़ रही है, मेरी वीडियो अगर देख रहे हैं तो उनको मैं ये ज़रूर कहूँगा कि वो एक बार पेपर ज़रूर दें, जेई का पेपर ज़रूर दें। इससे क्या होता है कि एक तो आपका जो एप्टीट्यूड है वो पता लग जाता है कि आप कहाँ स्टैंड करते हैं। जब आपने साइंस नॉन मेडिकल ली है तो बेशक आपका इंजीनियरिंग में आइडिया ना हो, मतलब इंटरेस्ट ना हो, लेकिन पेपर ज़रूर देना चाहिए। मैं अपने चैनल की तरफ से बता रहा हूँ। उसका बेनिफिट ये रहता है, कई बार क्या होता है बच्चे माइंड नहीं बना पाते हैं और बाद में उनका इंजीनियरिंग का मन बन जाता है, तो उसके बाद इंजीनियरिंग करने के लिए आपके पास ऑप्शंस नहीं रहता। अगर आपने पेपर दिया हुआ होता है, आपका स्कोर कार्ड होता है, तो आपको एलिजिबिलिटी बन जाती है। अगर आपने पेपर ही नहीं दिए होंगे तो आपको एलिजिबिलिटी नहीं बनेगी। तो मैंने आ, क्योंकि अब मुझे लगभग तीस साल हो गए एजुकेशन फील्ड के अंदर बच्चों को पढ़ाते हुए, और आप देख सकते हैं कि इस चैनल के माध्यम से भी मैंने आपको बताया है, टाइम टू टाइम गाइडेंस दी है। तो कई बच्चों का पहले रुझान नहीं होता इंजीनियरिंग की तरफ और बाद में उनका बन जाता है, और जब बन जाता है तो तब वो उनके पास चांस ऑप्शंस नहीं रहते हैं कि वो इंजीनियरिंग की तरफ जा सकें। तो इसलिए मैं पहले से ही आपको ये बता रहा हूँ कि जो भी बच्चा हमारा नॉन मेडिकल का है उसे ज़रूर इंजीनियरिंग का पेपर एक बार देना चाहिए। बेशक उसको बाद में नहीं करना, कोई बात नहीं, तो वो बाकी अगर उसका बीएससी में इंटरेस्ट हो और अदर कोर्सेज में इंटरेस्टेड हो तो वहाँ जा सकता है, लेकिन एक बार पेपर दिया होगा तो अगर आपका मन इंजीनियरिंग की तरफ बन जाता है तो तब आपको ये चांस नहीं मिल पाएगा। तो क्या है डेट्स, ये मैं आपको बता देता हूँ। ये 16 दिसंबर को ये नोटिफिकेशन आ गया था और ये 16 जनवरी को ये एप्लीकेशन की लास्ट डेट है फॉर्म भरने की। Last date of successful transaction of prescribe application form is 17, तो बहुत ही नज़दीक हैं ये, आप इसमें करें। इसमें जो फ़ीस रखी गई है इसमें टाइप ऑफ जनरल कैटेगरी की इंडिया के जो बच्चे हैं उनकी साढ़े छः सौ रुपये फ़ीस रखी गई है। आउटसाइड जो है तीन हज़ार फ़ीस है। फीमेल्स में जनरल कैटेगरी में जो बच्चों की फ़ीस है वो तीन सौ पच्चीस रुपये रखी गई है। एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी में मेल और फीमेल की 325 ही रखी गई है। और आउटसाइड जो हमारे बाहर से हैं एन आर आईज़ उनकी 1500 रखी गई है। ट्रांसजेंडर की जो फ़ीस है वो भी तीन सौ पच्चीस रुपये रखी गई है। और, और paper B tech, B E और बी टेक मतलब दोनों अगर देना चाहता है तो मेल की जो फ़ीस है वो तेरह सौ रुपये है। और E W S, O B C और एन सी एल जो है साढ़े छः सौ रुपये है। एस सी, एस टी और P W D male female की साढ़े छः सौ, साढ़े छः सौ है और ट्रांसजेंडर की साढ़े छः सौ फीस दी गई है। तो ये डेट ऑफ एग्ज़ाम्स मैं आपको विस्तृत में बता चुका हूँ, ये सारी बातें लिखी हुई है। और आपने इसमें जीएसटी भी लगेगी और करेक्शन इन पर्टिकुलर होगी 19 जनवरी से लेके 21 जनवरी फॉर द फरवरी सेशन। और डेट ऑफ एग्ज़ाम्स बताए हुए हैं, टाइमिंग्स जो हैं वो मॉर्निंग शिफ्ट का 9 से बारह बजे तक का टाइम है, तीन घंटे का पेपर है, और तीन से छः बजे का शाम का इवनिंग शिफ्ट है। Display of question paper attempt by the candidate, the answer keys are inviting challenge, ये आपको आगे कोर्स में बता दिया जाएगा जब आपकी आंसर की आएगी। तो कोई क्वेश्चन के ऊपर अगर आपने कोई चैलेंज करना हो तो वो आपको दिया जाएगा। Declaration of result on N T A website, जो भी ड्यू कोर्स का है वो आपको जानकारी दी जाएगी। तो ये थी एक महत्वपूर्ण जानकारी उन बच्चों के लिए जो हमारे जेई के एस्पिरेंट हैं, जेईई मेंस के लिए, और आगे एडवांस का भी आएगा तो उनके लिए महत्वपूर्ण जानकारी है। तो अपना समय व्यतीत ना करें और जल्दी से अपना फॉर्म भरें। रजिस्ट्रेशन में अगर कोई दिक्कत आएगी तो you can contact me at my, I will give you the numbers. किसी भी प्रकार की कोई भी हेल्प हमारे चैनल के माध्यम से चाहिए होगी, मेरी पूरी टीम आपके साथ जुड़ी हुई है आप तक पूरी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन पहुंचाने के लिए, और कोई भी किसी तरीके की भी जो क्वेरीज होंगी उसको का भी समाधान करने के लिए आ, मैं अपने हेल्पलाइन नंबर्स डाल दूंगा, तो जिसमें आप कॉल करके अपने सम, जो कोई भी क्वेरीज हैं या कोई परेशानी आती है तो उसकी जो है समाधान के लिए हम हमेशा हमारा जो चैनल है आप साथ जुड़ा रहेगा। तो इसी के साथ ही ये वीडियो मैं यहीं पर क्लोज़ करता हूँ। Thank you, thank you for watching my channel that is MindYour Science. धन्यवाद, थैंक यू।